जब पहले पहले डिपी वर्क शुरू हुआ तो देवघर में देवघर में हम लोग जो जितने लड़की सब हैं उन सब लड़कों को पुजिनी अभिन ददा ने घृप घृप केटेगोरी करके भाग कर दिये कि तुम लोग इस गाउपे जाओगे तुम लोग उस गाउपे जाओगे तो ऐसा एक कहानी आया कि एक गाउपे कुछ लड़के गए वहाँ पे एक बुड़ी औरत थी अकेली बुड़ी औरत उसका कोई नहीं है बहुत दिन पहले दिक्षा लिया हुआ हुआ है वो लेकिन उसके घर पे कोई नहीं वाकेली रहती है तो जब वो लड़के सब पहुँचे वहाँ पे जाके बूले कि हमें आचरेत ददादाने भेजे है आपका ख़बर लेने आप कैसे है आपका जिंदेगी कैसा चल रहा है तो वो बुड़ी औरत दिल फार के रोने लगी और उस औरत के मुँझे एक ही सब्ड निकला कि इतने दिन आप लोग कहां थे इतने दिन आप लोग कहां थे मैं 80 साल का हो चुका हूँ मैं 30 साल से अकले रह रही हूँ आप लोग कहां थे तो जब ये कहानिया के दादा को बताया गया तो दादा ने कहा कि इस पृत्वी में ऐसे कितने ऐसे घर होंगे जहां कोई एक इंसान अकेला है अकेला रो रहा है और उस इंसान के घर में थाकुर जी भी अकेले रो रहे हैं और हम लोगों का इंतिजार में है कि मेरा आदमी कब आएगा मेरा आदमी इस आदमी के यहां कब आएगा इसी के चलते दादा ने कहा है कि हम लोग जितना हो सके लोगों तक रीच करें पहुँचें उनका ख़बर लें बस इतना ही तो काम है और तो कुछ करना नहीं कुछ बोलना भी नहीं है बस निश्वार्थ भाव से पहुचके बोले कि आप कैसे हैं आपको कोई असुविदा है आप ठाकुर जी का दिख्षा लिये थे आप इस साल पे लिये थे इससे हमारा पहचान बड़ा है और कुछ नहीं बस आपको हम पैचानते हैं इसलिए आये हैं आपका खबर लेने आये हैं और वो एक दिन का कहानी नहीं हो सकता एक दिन गए मिल लिये चले गए नहीं हर दिन जाएंगे हर दिन नहीं सकते हैं सब्ता में एक दिन जाएंगे बारबर जाएंगे, उनके पास जाएंगे, उनका ख़बर लेंगे कुछ मांगेंगे भी नहीं, कुछ बुलेंगे भी नहीं बस एक ही चीज देंगे, वो है प्यार, प्रेम यही है DP work, यही है जाजर इतना ही भर करना है, और तो कुछ नहीं है लेकिन वो एक दिन का स्टोरी नहीं है, एक दिन गये है बहुत जोज में गये आ गये, नहीं, it has to be consistent निस्था के साथ, कुछ पाने के लिए नहीं यह भी नहीं सोचना है कि उसको हमको ठागुर जी का आदमी बनाना है एक दिन नहीं, हम कुन होते हैं बनाने वाले यह हमारा capability में है ही नहीं, यह हमारा शमता नहीं है यह उनका शमता है हमें तो कर्म करना है, result यह consequences यह हमारे हाद में नहीं है target oriented होके अगर जाएंगे कि यह achieve करना है फिर तो हम गलत direction पर सोच रहे हैं, हमारा कोई target नहीं है हमारा कोई मकसद नहीं है, हमारा मकसद है बस प्यार, काम करना, जाना दादा ने जो आदिश दिया है उसका पूरा करना होगा और क्या नहीं होगा और क्या होगा, यह उनके हाथ में है यह उनके हाथ में है जब होगा तब होगा, नहीं होगा तो नहीं होगा मेरे दो पाउ में मेरा कैपासिटी है दिये दो पाउ से मैं 20 किलोमेटर से जादा नहीं दोड सकता तो मैं 40 का कैसे सोचो मैं 20 दोड़ूंगा लेकिन हर दिन दोड़ूंगा एक कहावत है बुसली का ऐसे पढ़ा था पता नहीं कितना सच है इंस्टा पे फेज़ूक पे आता है बुसली ने कहा मुझे उस इंसान से दर नहीं लगता जिसको 10,000 टाइपस ओफ पंचेस आता है मुझे उस इंसान से दर लगता है जिसने एक तरह का पंच 10,000 वर प्रेक्टिस किया है तो करना तो एक ही चीज, छोटा सा चीज है छोटा सा एक चीज है लेकिन परावर करना है निरंतरता के साथ करना है, निष्ठा के साथ करना है सक्सेस उनका उपर है होगा तो होगा अब थोड़ा जुमेंगे आनन्द में